Hello friends, welcome back to my channel. चलिए देखते हैं कल मार्केट कहाँ ट्रेड कर सकते हैं और उसके पीछे का लॉजिक है। आज बैंक निफ्टी की क्लोजिंग तैंतीस हज़ार आठ सौ के पंद्रह पे मिली है और कल की क्लोजिंग से बैंक निफ्टी छह सौ सत्तावन पॉइंट ऊपर क्लोज हुआ है। जैसे आज बैंक निफ्टी की ओपनिंग फ्लैट हुई और पहले 15 मिनट के कैंडल के अंदर ही बैंक निफ्टी ट्रेड करने रहा था। बैंक निफ्टी तीन घंटे से पहले 15 मिनट के कैंडल के अंदर ही ट्रेड कर रहा था और जैसे ही 12 बजे के बाद बैंक निफ्टी ने पहले 15 मिनट की कैंडल उस रेंज के ऊपर क्लोज की, वैसे ही बैंक निफ्टी ने अपना नया हाई मारा। और जैसे ही बैंक निफ्टी ने 12 बजे की जो रेंज ब्रेक की, उसके बाद बैंक निफ्टी का नया हाई तैंतीस हज़ार छह सौ के आसपास मिला। वहां से कुछ प्रॉफिट बुकिंग मिली और उसके बाद जैसे ही बैंक निफ्टी ने अपना नया वाला हाई तैंतीस हज़ार छह सौ को ब्रेक किया, वैसे ही मार्केट सीधा गया और तैंतीस हज़ार नौ सौ के आसपास की क्लोजिंग मिली और मार्केट अपने डे हाई के पास क्लोज हुआ। तो चलिए कल देखते हैं कि मार्केट को किस लेवल के ऊपर बाय करना है या सेल करना है। अगर कल बैंक निफ्टी इसी रेंज के आसपास ट्रेड करता है और इसी रेंज के आसपास फ्लैट ओपनिंग होती है तो बैंक निफ्टी कम से कम यहाँ पे एक से दो घंटे की रेंज बनानी चाहिए। और उसके बाद जैसे ही इस रेंज को ब्रेक करता है, यानी तैंतीस हज़ार नौ सौ से तैंतीस हज़ार सात सौ के आसपास की एक रेंज बननी चाहिए। और जैसे ही उस रेंज को ब्रेक करता है तो बैंक निफ्टी का पहला टारगेट रहेगा चौंतीस हज़ार एक सौ अस्सी और उसके बाद बैंक निफ्टी का दूसरा टारगेट रहेगा चौंतीस हज़ार चार सौ अस्सी का। और अगर बैंक निफ्टी उसी रेंज को नीचे के साइड में ब्रेक करता है तो उसके बाद डाउन साइड में बैंक निफ्टी का टारगेट आपको मिल सकता है तैंतीस हज़ार छः सौ पचास और उसके बाद अगला टारगेट मिल सकता है तैंतीस हज़ार चार सौ। और अगर कल बैंक निफ्टी चार सौ या पाँच सौ पॉइंट गैप अप ओपन होता है और कोई निगेटिव कैंडल बनने का वेट करूंगा और जैसे ही कोई निगेटिव कैंडल बनती है उस कैंडल के हाई का स्टॉप लॉस लगा के उसी कैंडल के लो को मैं सेल करूंगा। और अगर कल बैंक निफ्टी चार सौ पाँच सौ पॉइंट गैप डाउन ओपन होता है तो मैं वहां पे कोई रेंज बनने का वेट करूंगा या फिर कोई बुलिश कैंडल जैसे हैमर उस कैंडल का बनने का वेट करूंगा। और जैसे ही उस कैंडल हाई को ब्रेक करेगा मैं बाइंग की पोजीशन ले लूंगा और उसी कैंडल का लो का मैं स्टॉप लॉस लगा लूंगा। और जो भी लोग ऑप्शन सेलिंग का ट्राई करते हैं और ऑप्शन सेलिंग करते हैं उनके लिए कल की रेंज रह सकती है। अगर कल गैप अप ओपन होता है तो मार्केट कल पैंतीस हज़ार से लेके चौंतीस हज़ार के रेंज के आसपास ही घूमेगा, इसी रेंज में रहेगा और वोलेटाइल हो जाएगा। और यदि हमें मार्केट गैप डाउन ओपन होता है तो मार्केट के लिए तैंतीस हज़ार पाँच सौ से लेके थर्टी फोर थाउजेंड की रेंज रहेगी ट्रेड करने की। यहीं पे आप यहाँ पे स्ट्रैडल बना सकते हो। कल याद रखना, कल चार राज्यों के इलेक्शन का रिजल्ट है तो कल मार्केट में बहुत वोलेटाइल रह सकता है। तो कल आप कम क्वांटिटी से ट्रेड कीजिएगा, अगर नहीं भी किए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए अब निफ्टी को देख लेते हैं। निफ्टी की आज की क्लोजिंग हमें मिली है सोलह हज़ार तीन सौ पैंतालीस की। और कल निफ्टी की क्लोजिंग और निफ्टी कल की क्लोजिंग से 331 पॉइंट ऊपर क्लोज हुआ है, यानी निफ्टी दो दिनों से 700 पॉइंट की रैली कर चुका है। तो अगर कल निफ्टी इसी रेंज में ओपन हो, फ्लैट ओपन होता है और इसी रेंज में एक से दो घंटे तक ट्रेड करता है और जैसे ही इसके हाई को ब्रेक करता है मैं बाय पोजीशन ले लूंगा। अगर मेरा जो टारगेट रहेगा वो पहला टारगेट रहेगा 16,460 का और दूसरा टारगेट रहेगा 16,520 का। और वही रेंज नीचे की साइड में ब्रेक होती है तो मेरा पहला टारगेट रहेगा 16,290 और नेक्स्ट टारगेट रहेगा 16,240 का। और यदि कहीं निफ्टी गैप अप ओपन हो जाता है 100-200 पॉइंट, उस समय मैं वेट करना पसंद करूंगा। और वहाँ पे अगर कोई निगेटिव कैंडल बनती है तो उसी निगेटिव कैंडल का हाई का स्टॉप लॉस लगा के मैं सेल करना पसंद करूंगा। और यदि हमें सौ दो सौ पॉइंट नीचे की ओपनिंग मिलती है तो मैं वहाँ पे पॉजिटिव कैंडल बनने का वेट करूंगा और जैसे ही वहाँ पे कोई पॉजिटिव कैंडल बनती है उसी कैंडल का लो का स्टॉप लॉस लगा के मैं हाई पे बाई कर लूंगा। दोस्तों कल याद रखना, कल मार्केट बहुत वॉलेटाइल रहेगा, इसलिए कल कम क्वांटिटी से ट्रेड कीजिए। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो please like share and subscribe कीजिए मेरे चैनल को, और मैं आपके लिए ऐसे वीडियो लेके।